आपने इंटरनेट पर देखा होगा कि लोग शादी के लिए हेलीकॉप्टर बुक कर रहे हैं। हेलीकॉप्टर से दुल्हन की विदाई का ट्रेंड चल रहा है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि आखिर हेलीकॉप्टर बुक करने में कितने पैसे लगते हैं और किस तरह से इसे बुक किया जा सकता है? साथ ही ये सवाल है कि क्या कोई भी हेलीकॉप्टर बुक कर सकता है या फिर कोई हेलीकॉप्टर को कहीं भी लैंड करवाने से लेकर क्या नियम है? जानते हैं इससे जुड़ी हर एक बात के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप अपनी शादी के लिए हेलीकॉप्टर बुक करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन माध्यम से भी इसकी बुकिंग कर सकते हैं। कई ट्रैवल एजेंसी इसकी सर्विस दे रहे हैं और आप उनकी वेबसाइट के ज़रिए आप हेलीकॉप्टर बुक कर सकते हैं। इसके अलावा आपके शहर में भी कई ऐसे एजेंट होंगे जिनके ज़रिए आप हेलीकॉप्टर बुक कर सकते हैं। हेलीकॉप्टर बुकिंग के साथ ही ये भी तय किया जाता है कि हेलीकॉप्टर कहाँ लैंड करेगा। ये सबसे बड़ा सवाल होता है, क्योंकि आप शहर के बीच में चाहे जहाँ ऐसा नहीं कर सकते, इसके लिए कुछ सिलेक्टेड प्लेस होते हैं जहाँ हेलीकॉप्टर को उतारा जा सकता है। ऐसे में हेलीकॉप्टर बुक करने से पहले डीएम से परमिशन लेनी होती है। डीएम को हेलीकॉप्टर उतारने का समय, तारीख, स्थान की जानकारी यानी प्लेस की जानकारी देनी होती है और एक बार परमिशन मिलने के बाद ही ऐसा किया जा सकता है। अगर हेलीकॉप्टर बुकिंग में होने वाले खर्चे की बात करें तो इस प्रोसेस में हर हेलीकॉप्टर और दूरी के आधार पर खर्चा तय किया जाता है। दरअसल अभी कई तरह के हेलीकॉप्टर की बुकिंग की जा रही है, इसमें अलग-अलग सीट के हेलीकॉप्टर शामिल है। हेलीकॉप्टर की बुकिंग के पैसे हर घंटे के आधार पर तय किया जाता है। अगर आपको ज़्यादा दूरी पर जाना है तो इसकी फीस ज़्यादा लगेगी। हेलीकॉप्टर एजेंसी सबसे पहले दो घंटे की बुकिंग के साथ मिनिमम चार्ज लेते हैं। ये करीब दो से ढाई लाख रुपए के बीच होता है। इसमें आप दो घंटे तक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद ये रेट पचास हज़ार से साठ हज़ार रुपये प्रति घंटे के हिसाब से बढ़ जाती है। इसके अलावा भी कई चार्ज होते हैं जो बिल में जोड़े जाते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।